हालो दोस्तों, वेलकम टो माई चैनल आध्यास क्रियेशन आज की हमारी रेसिपी है बेसन वाली भिंडी सिर्फ 10 मिनट में बनने वाली 9 ओनियन, 9 गार्लिक रेसिपी है तो चलिए शुरू करते हैं भिंडी खरिते वक्त सबसे पहले उसको लेके ऐसे उसके सिरे को तोड़ के देख लीजे वो आसानी से तोट गया तो भिंडी ताजा है भिंडी को अच्छे से धो के सुखा लिया है और उसको दोनों सिरे को ऐसे काटना है करीब डेड़ इंच के टुकडों में ऐसे काटना है आप चाहिए तो ऐसे भी ले सकते हैं मैंने बीच में इसे आधा कट कर लिया है सारी बिंडियों को काट के ले लिया है अब एक पैन में दो से तीन टी स्पून तेल डालना है तेल गरम होते हैं उसमें आधा चमज जीरा एक चोता ही चमज हींग डालना है अब इसमें कटे होए भिंडि को डालना है थोड़ी देर के लिए चलाना है इसको अब तुरंट इसमें स्वादा नुसर नमक और एक टी स्पून आमचुर पाउडर डालना है इन दोनों चीजों की वज़े से बिंडि में जो स्टिकिनेस होता है वो निकल जाता है अच्छे से मीडियम से हाई फ्लेम में भुनना है लगातार इसे चलाना है उसके बाद दो टी स्पून बेसन डालना है दोस्तों मैंने बेसन को भुना नहीं है आप चाहिए तो भुन के भी डाल सकते है बिंडि के साथ बेसन को अच्छे से मिलाना है इस वक गैस के आज को धीमे रखें उसके बाद एक चोता ही चमच हल्दी पाउडर एक टी स्पून धनिया पाउडर और एक टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दें और फिर से एक बार चलाएं इसको अच्छे से ग्यास के आज को मीडियम ही रखें नहीं तो यह मसाले जल जाएंगे भिंडी बहुत जल्दी पक जाते हैं इसको पानी डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है सारे मसालों को अच्छे से मिलाने के बार धकन लगा के मीडियम आच पे करीब दो से तीन मिनट के लिए इसको पकाएं यह देखिए कितने अच्छे से भिंडी पक गई है और सारे मसालों के साथ अच्छे से मिल गई हैं एक सर्विंग बॉल में निकालके परोसी है बच्चों के लंच बॉक्स के लिए यह परफेक्ट रेसिपी है और हिल्दी भी है आपको यह रेसिपी कैसे लगा कमेंट करके बताईए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू